नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल ultimate knowledge पर। दोस्तों, अपनी आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे दुनिया के पांच सबसे अनोखे और खूबसूरत पक्षियों के बारे में। दोस्तों, इनमें से कुछ पक्षी तो ऐसे हैं जिन्हें आप लोग आने वाले दिनों में शायद ही देख पाएँ, क्योंकि उनकी आबादी बहुत तेज़ी से घट रही है। इसीलिए आप सब लोगों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। नंबर एक, काकापो। दोस्तों, काकापो को आउल पैरेट्स के नाम से भी जाना जाता है और ये न्यूजीलैंड में पाए जाते हैं। इनकी गर्दन उल्लू की तरह होती है तो वहीं पर इनका रंग तोते की तरह हरा होता है, जिस कारण से इन्हें आउल पैरेट्स कहा जाता है। दोस्तों, काकापो तोते की प्रजाति में सबसे ज़्यादा भारी होते हैं और इनकी लंबाई लगभग 22 से लेकर के 25 इंच तक होती है। दोस्तों, ये अपने शरीर के कारण उड़ने में पूरी तरह से असमर्थ होते हैं, जिस कारण से ये फुदक फुदक के चलते हैं और अपनी इसी चीज़ के कारण ये ज़्यादातर शिकारियों का शिकार हो जाते हैं। दोस्तों, इनकी आबादी बेहद ही कम बची है, जिस कारण से सरकार और लोग इन्हें बचाने का प्रयास कर रहे हैं। नंबर दो, जुमिन ग्रेबे। दोस्तों, इसे देखना बेहद ही मुश्किल है क्योंकि इनकी कुल आबादी लगभग 250 से भी कम बची है। दोस्तों, ये काले और सफ़ेद रंग के होते हैं। इनकी आंखें लाल होती है, जिस कारण से ये आसानी से पहचान में आ जाते हैं। अगर आप लोग इन्हें देखना चाहते हैं तो इसके लिए आप लोगों को पेरू की जुलिन लेक जाना पड़ेगा, क्योंकि ये बर्ड वहाँ पर रहना सबसे ज़्यादा पसंद करते हैं। इनके संरक्षण के लिए सरकार ने इस लेक के अंदर फिशिंग को पूरी तरह से प्रतिबंधित कर रखा है। नंबर तीन, सुपर लायर बर्ड। दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया में पाए जाने वाला ये बर्ड बेहद ही खूबसूरत होता है, जिस कारण से इसे दुनिया के सबसे खूबसूरत बर्ड में से एक माना जाता है। ये बर्ड दुनिया में अपनी कई प्रकार की खूबियों के लिए जाना जाता है। इस बर्ड की लंबी पूंछ होती है, इसे गाना गाना और नकल उतारना बहुत अच्छा लगता है। ये कुछ कुछ कबूतर की तरह दिखता है, लेकिन अफसोस की बात यह है कि ये खूबसूरत सा पक्षी विलुप्ति की कगार पर है। इनकी आबादी बहुत तेज़ी से घट रही है, जिस कारण से इन्हें आई यू सी एन की रेड लिस्ट में रखा गया है। नंबर चार, सुपर बर्ड ऑफ पैराडाइज। दोस्तों, न्यू गिनी में पाए जाने वाला ये बर्ड अपने आप में बहुत ज़्यादा सुंदर होता है। वैसे तो ये बर्ड काले रंग के होते हैं, लेकिन इनकी गर्दन पर चमकीला नीला रंग होता है और जब वो इसे खोलते हैं तब इनकी सुंदरता कई गुना ज़्यादा बढ़ जाती है। आमतौर पर ये बर्ड इसे जब खोलते हैं जब ये अपनी फीमेल पार्टनर को अपनी ओर अट्रैक्ट करना चाहते हैं। नंबर पाँच, विक्टोरिया क्राउनेड पिजन। दोस्तों, इसका नाम क्वीन विक्टोरिया के नाम पर रखा गया है और इसे ये नाम इसके सर पर बनने वाले ताज के कारण मिला है। दोस्तों, इसे पिजन में सबसे सुंदर पिजन भी माना जाता है, जिस कारण से इसे किंग्स ऑफ पिजन के नाम से भी जाना जाता है। ये मुख्य तौर पर न्यू गिनी और उसके आसपास के क्षेत्रों में देखा जाता है।